Hello guys, welcome back to my channel. मैं हूं देवेश और आप देख रहे हैं deveshautovlog। जैसे कि आप सामने देख सकते हैं, ये है मारुति की swift, जो कि एक हैचबैक कार है और मोस्ट डिमांडिंग कार है। अब अगर इसके वेरिएंट की बात करें तो आपके आपने इसको देख लिया होगा किस तरीके के वेरिएंट है। ये बेस वेरिएंट है, LXI वेरिएंट है ये, जो कि बेस वेरिएंट है और सबसे नीचे का वेरिएंट होला। अब इसकी Ex-showroom Price की बात करें तो five lakh ninety two thousand इसकी Ex-showroom Price है। अब इस LXI वेरिएंट में आपको क्या कुछ मिल जाता है वो आज आपको मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ, तो आप वीडियो में एंड तक बने रहना। सबसे पहले अगर इसके इंजन की बात करते हैं तो इसमें 1.2 लीटर का पेट्रोल इंजन मिलता है, जो कि 88 bhp power निकालता है और 113 nm का इसके अंदर टॉर्क मिल जाता है। अब ये बात हो गई इंजन की। और अगर इसके प्राइस तो मैंने आपको बताई थी five lakh ninety two thousand इसकी Ex-showroom Price. अगर इसके कंपेरिजन की गाड़ियों की बात करें, कारों की बात करें तो अल्ट्रोज जानते हैं आप, टियागो वगैरह जानते हैं, वो इसके कंपैरिजन में कार आती है। अब जो ये LXI वेरिएंट है इसमें क्या कुछ फीचर्स मिल जाते हैं वो आज आपको मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। सबसे पहले अगर इसकी शुरुआत करें तो सबसे पहले इसकी की दिखाए तो मैं आपको इसकी किस तरीके की की मिलती है। ये देख सकते हैं आप, कुछ इस तरीके से बिल्कुल सिंपल की मिलती है, इसमें कोई सेंटर लॉकिंग वगैरह कुछ भी नहीं मिलती। यहाँ पर आप देख सकते हैं ना कुछ मिलती, दोनों की सेम मिलती है, जैसे अल्टो वगैरह में आपने देखी होगी सेम उसी तरीके की की दी गई है। फ्रंट से बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सेंटर में सुजुकी का लोगो मिल जाता है, जो कि क्रोम की फिनिश मिलता है। यहाँ पर आपको क्रोम की लाइनिंग भी मिल जाती है। यहाँ पर आपको पूरी ग्रिल दी गई है जो कि पियानो ब्लैक की फिनिश मिलती है, जो कि अच्छी लगती है। यहाँ पर आपको जो टॉप मॉडल है उसमें भी इसी तरह की ग्रिल मिलती है। फ्रंट की ऑलमोस्ट सेम ही डिजाइन लगती है टॉप और बेस वेरिएंट की। टॉप मॉडल में आपको थोड़ा लाइट का सेटअप चेंज मिलता है और आपको फॉग लैम्प भी मिल जाता है। यहाँ पर आपको हेलोजन बेस बल्ब मिलता है, जो कि लो बीम हाई बीम पे भी यही काम करता है। यहाँ पर आपको इंडिकेटर दिया गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं एक और बल्ब मिल जाता है हेलोजन बल्ब में, नीचे कोई भी फॉग लैम्प वगैरह आपको नहीं दिया गया। ये थे इसका फ्रंट के लुक। अब इसके साइड प्रोफाइल की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं साइड प्रोफाइल से कुछ इस तरीके से लगती है, अच्छी खासी साइज लगती है, साइड प्रोफाइल से भी ठीक लगती है, थोड़ी बढ़िया टाइप के टॉय कार टाइप बढ़िया लगती है। अब चलते हैं इसके फ्रंट में। यहाँ पर आपको टायर प्रोफाइल की बात करते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से टायर मिलते हैं आपको, कोई इसके अंदर व्हील कवर वगैरह कुछ भी नहीं मिलता, यूके के टायर मिलते हैं जो कि। अब इसके टायर प्रोफाइल की बात करें तो फ्रंट में आपको यहाँ पर देख सकते हैं स्टील रिम मिलती है जो कि सिल्वर कलर में मिलती है, जिससे कि क्लियर विजिबल होता है कि ये बेस वेरिएंट है। फ्रंट में डिस्क ब्रेक, रियर में ड्रम ब्रेक्स मिलते हैं, आपको क्लियर विजिबल हो रहा होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं फेंडर पर इंडिकेटर मिलता है, तो इनसे क्लियर विजिबल रहता है कि ये बेस वेरिएंट है। 15 इंचेस का टायर मिलता है इसके अंदर। यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से ओ आर भी मिल जाता है, जो कि ऑटो फोल्डेबल और एडजस्टेबल कुछ भी नहीं मिलता, आपको खुद ही मैनुअली एडजस्ट करना पड़ेगा, कुछ भी आपको एडजस्ट वगैरह नहीं मिलता। यहाँ पर आप सकते हैं ए पिलर भी बॉडी कलर मिलता है, बी पिलर भी आपको बॉडी कलर में दिया गया, सी पिलर का आप एडजस्टमेंट कुछ इस तरीके से देख सकते हैं, जो कि नॉर्मल swift के डिजाइन में दिया गया। यहाँ पर आपको डोर हैंडल्स भी मैट ब्लैक की फिनिश मिलते हैं। 37 लीटर का फ्यूल टैंक मिल जाता है आपको इस साइड में, पैसेंजर साइड। नीचे की साइड आप देख सकते हैं यहाँ पर कोई भी आपको कुछ भी नहीं दिया गया। यहाँ पर आप रियर का डोर कुछ इस तरीके से यहाँ पर नॉब दिया गया है, जैसे कि आप ओपन कर सकते हैं। अब इसके रियर प्रोफाइल की बात करें तो यहाँ पर आप रियर प्रोफाइल का लुक देख सकते हैं, कुछ इस तरीके से लगता है, जो कि ठीक लगता है। रियर प्रोफाइल से भी अच्छी खासी लगती है, रियर प्रोफाइल से कोई चेंजिंग नहीं है टॉप और बेस वेरिएंट में।
आपको जो टेल लैम्प का सेटअप है सेम इसी तरीके का मिलेगा टॉप वेरिएंट में भी और बेस वेरिएंट में भी। यहाँ पर आपको swift की बैजिंग मिल जाती है, यहाँ पर आपको सुजुकी का लोगो भी दिया गया है। नीचे की साइड आपको चार पार्किंग सेंसर मिल जाते हैं, रिफ्लेक्टर आपको डेडिकेटेड लाइट्स के अंदर ही मिलेंगे। यहाँ पर आपको सी शेप में ऑलवेज ऑन मोड पर लाइट मिलती है जो कि एलईडी में दी गई है। टॉप वेरिएंट में भी सेम इसी तरीके की आती है। यहाँ पर आपको ब्रेक वगैरह प्रेस कर देंगे, हज़ार लाइट मिल जाती है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से इंडिकेटर मिल जाता है और रिवर्स लैम्प दिया गया है। रियर में कोई डिफोगर नहीं मिलता, ना कोई वाइपर मिलता, हाई माउंट स्टॉप लैम्प मिलता है, ऊपर की साइड एंटीना मिल जाता है, पर इसके अंदर म्यूजिक सिस्टम वगैरह कुछ भी नहीं दिया गया। नीचे की साइड आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से मिलता है। अब मैं इसका करता हूँ बूट ओपन। बूट आपको अंदर की साइड से ही ओपन करना पड़ेगा। अभी मैं आपको इसका बूट ओपन करके बताता हूँ। वैसे बूट स्पेस की बात करें तो 268 लीटर का नॉर्मल बूट स्पेस मिल जाता है। आपको अंदर ही नॉब दिया गया है बूट ओपन करने के लिए, वहीं से आप ओपन कर सकते हैं। अभी मैं आपको चेक करा देता हूँ आप किस तरीके से इसका बूट वगैरह ओपन कर सकते हैं। जैसे कि नॉर्मल आपने एल्टो में वगैरह में देखा होगा, उसी तरीके का बूट ओपन मिलता है यहाँ पर आपको, क्योंकि इसके अंदर सेंसर वगैरह नहीं दिया गया रियर में, इसलिए आप इसका बूट आपको अंदर से ही ओपन करेगा, कोई भी मैग्नेट की नहीं मिलती। अब चलते हैं बूट के अंदर। 268 लीटर का इसका बूट स्पेस मिलता है, कोई पार्सल ट्रे वगैरह कुछ भी नहीं मिलती। इसके अंदर आपको नॉर्मल टूल किट्स मिलते हैं, जैसे कि फर्स्ट एड किट और इसका टूल बैग मिल जाता है। और यहाँ पर आपको जो सीट्स है वो हंड्रेड परसेंट स्प्लिट मिलती है, सिक्सटी फोर्टी स्प्लिट सीट्स भी नहीं मिलती। यहाँ पर आप देखते हैं कुछ इस तरीके से स्पेयर व्हील मिलता है जो कि स्टील रिम में मिलता है, ग्रे कलर के सिल्वर कलर के स्टील रिम में मिलता है। जो नॉर्मल इसके टायर है उससे एक इंच इसके स्पेयर व्हील की साइज कम है, उस अकॉर्डिंग आप देख सकते हैं एक इंच टायर कम है, तो आप इसको ज़्यादा लॉन्ग टूर पर नहीं चला सकते स्पेयर व्हील लगा करके। अब इसके डोर की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जिसका डोर का हैंडल है वो आपको ब्लैक मैट के फिनिश में लग, मिलता है, जो कि क्लियर विजिबल होता है। ये बेस वेरिएंट है। अब इसके अंदर जो है आपको कुछ भी पावर विंडो वगैरह कुछ भी नहीं मिलती, नॉर्मल से आपको वही मैनुअल विंडो मिलती है, जैसे कि आपको राउंड करके आप इसकी window open up and down कर सकते हैं, जो कि swift का ये सबसे ख़राब फीचर है। एल एक्स आई वेरिएंट में अगर फ्रंट की दो पावर विंडो भी होती तो ठीक होता। यहाँ पर आपको कोई आर्मरेस्ट वगैरह नहीं मिलता, ना बोतल होल्डर, स्टोरेज एरिया और स्पीकर की जगह दी गई है, ये भी आप आफ्टर मार्केट लगवा सकते हैं। यहाँ पर आपको डोर लीवर मिल जाता है। सीट्स की बात करें तो हाइट एडजस्टेबल नहीं मिलती, फैब्रिक में सीट्स मिलती है, बाकी कुशनिंग वगैरह ठीक मिल जाती है सीट्स की। इधर की साइड आपको फ्यूल टैंक का लीवर मिल जाता है और बूट का ओपन कर सकते हैं। यहाँ पर थ्री पेडल्स मिल जाते हैं, डेडिकेटेड डेड पेडल दिया गया है। इस साइड आपको हेडलैम्प की लेवलिंग सेट वगैरह कर सकते हैं। कुछ इस तरीके से इसका इग्निशन मिलता है। यहाँ पर आप इसके इग्निशन में की वगैरह इंसर्ट इस तरीके से कर सकते हैं। अब मैं बैठता हूँ अंदर की साइड, अंदर से भी मैं आपको इसका चेक कराता हूँ कैसे क्या लगती है कार। यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे पहले इसके स्टीयरिंग की बात करें तो जो इस टाइप का फ्लैट बॉटम का स्टीयरिंग है वो मारुति ने सबसे पहले swift और डिज़ायर इन दोनों में यूज किया था इस तरीके से फ्लैट बॉटम में। इसमें कोई भी लेदर ऐप वगैरह नहीं मिलती, ना कोई म्यूजिक के कंट्रोल मिलते हैं। यहाँ पर क्रोम के फिनिश में सुजुकी के लोगो, यहाँ पर क्रोम की रिंग दी गई है।
अब इसके अगर इग्निशन की बात करें, क्लस्टर की बात करें, तो वो आपको मैं चेक कराता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं, सबसे पहले इसके सीट्स, ये स्टीयरिंग की बात करें तो यहाँ पर आप इसको टिल्ट कर सकते हैं, टेलीस्कोपिक स्टीयरिंग नहीं मिलता। अब जो इसका क्लस्टर है वो आप देख सकते हैं, नॉर्मल सिंपल सा क्लस्टर मिलता है, जैसे कि आपने अल्टो वगैरह में देखा होगा उसी तरीके का मिलता है। पहले बलेनो के बेस वेरिएंट में भी सेम इसी तरीके का आता था, swift में यही आता है। अब नया जो वेरिएंट आएगा उसमें देखते हैं एल एक्स आई वेरिएंट में क्या अपडेट करते हैं। यहाँ पर आपको ओनली स्पीडोमीटर मिलता है, आरपीएम मीटर में नहीं मिलता, अलर्ट वगैरह दिए गए हैं इसके अंदर। यहाँ पर आप देख सकते हैं डैशबोर्ड पूरा ऑल ब्लैक कलर में मिलता है आपको। यहाँ पर देख सकते हैं कुछ इस तरीके से ब्लैक की फिनिश मिलती है। यहाँ पर ग्लव बॉक्स भी नॉर्मल मिलता है, एसी वेंट्स मिल जाते हैं, हैजार्ड लाइट का स्विच भी आपको इसके अंदर ही दिया गया है। और इसके अंदर कोई म्यूजिक वगैरह तो मिलता है नहीं, तो आपको नॉर्मल से सिंपल सा जगह दी गई है। यहाँ पर आपको मैनुअली क्लाइम कंट्रोल मिलता है, ऑटोमेटिक क्लाइम कंट्रोल भी आपको इस वेरिएंट में नहीं मिलता। ट्वेल्व वोल्ट का सॉकेट मिल जाता है आपको इस वेरिएंट में। और यहाँ पर थोड़ा सा स्टोरेज एरिया, दो कप होल्डर मिल जाते हैं और ये नॉब मिल जाता है जो कि सिंपल सा मिलता है। यहाँ पर आपको ग्रे की सिल्वर की फिनिश मिल जाती है इस साइड स्टोरेज एरिया। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से हैंड ब्रेक मिल जाता है, कोई क्रोम की फिनिश नहीं मिलती। I R V M की बात करें तो ये आपको मैनुअली एडजस्टेबल मिलता है और यहाँ पर आपको फ्रंट में येलो लाइट मिल जाती है और वॉइस कमांड की जगह दी गई, यहाँ पर आपको नहीं मिलती इसके अंदर। यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से सनवाइजर पर कुछ भी नहीं मिलता, टिकट होल्डर ना, ग्रैब हैंडल आपको फोल्डेबल मिलते हैं। और जो इसके अंदर हाइट एडजस्टेबल एडजस्टेबल हेडरेस्ट है वो आपको इस वेरिएंट में ना तो फ्रंट में मिलेंगे ना रियर में मिलेंगे। अब चलते हैं इसके रियर प्रोफाइल की तरफ। रियर प्रोफाइल में क्या कुछ मिल जाता है वो भी मैं आपको चेक करा देता हूँ। रियर प्रोफाइल की बात करें, सबसे पहले डोर की बात करें तो सेम फ्रंट का जैसा डोर मिलता है, ऑल ब्लैक कलर में, वही आपको नॉर्मली विंडो मिलती है मैनुअली। और यहाँ पर नॉब भी आपको गियर वो भी आपको ब्लैक कलर में मिल जाता है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस तरह की बोतल होल्डर और स्पीकर की जगह दी रखी है। अब इसके रियर से बात करें तो यहाँ पर लेग रूम तो ठीक मिल रहा है मेरे को, और अंडर थाई सपोर्ट थोड़ा कम मिल रहा है, अंडर थाई सपोर्ट नहीं है इसमें। मेरी हाइट फाइव इलेवन है और आपको रियर में एसी वेंट्स भी नहीं मिलते और रियर से कुछ इस तरीके से इसका फ्रंट का डैशबोर्ड लगता है। यहाँ पर आपको ग्रैब हैंडल फोल्डेबल मिल जाते हैं और एडजस्टेबल हेडरेस्ट तो आपको दोनों जगह नहीं मिल रहे, फ्रंट में भी नहीं मिल रहे और रियर में भी नहीं मिल रहे। बस यही था swift L X I base variant में। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर देना और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इसी तरीके की वीडियोज़ मैं आपके लिए लाता रहता हूँ। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू.